Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सबका ए एम विद rv परिवार पे। आज हम पढ़ेंगे reasoning का एक महत्वपूर्ण टॉपिक क्लॉक यानी घड़ी टॉपिक को। तो घड़ी टॉपिक को पढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। घड़ी को पढ़ने से पहले आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि पता होनी चाहिए। क्या सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि घंटे की जो सुई होगी, घंटे की सुई वो एक मिनट में, एक मिनट में कितना कोण बनाएगी। तो भैया एक मिनट में वह आधा डिग्री का कोण बनाएगी। कितना? कौन सी घंटे वाली जो सुई होगी वो एक मिनट यदि वो चलेगी, क्या यदि वो एक मिनट चलेगी तो उसके द्वारा आधा डिग्री का कोण निर्मित होगा। और वही यदि मिनट वाली सुई एक मिनट चलेगी, एक मिनट चलेगी तो कितना छः डिग्री का कोण निर्मित करेगी। यहाँ से एक अगला प्रश्न बनेगा, क्या एक नया प्रश्न है क्या कि घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में, यानी घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में कितने डिग्री का अंतराल रहता है। तो कितने डिग्री का रहेगा? देखो जब एक मिनट घंटे वाली सुई चलेगी तो आधा और मिनट वाली चलेगी तो पाँच, छः बनेगा। तो इन दोनों के बीच में कितने का अंतराल रहेगा? तो आप कहोगे साढ़े पाँच डिग्री का। कितना? साढ़े पाँच डिग्री का। यानी एक मिनट घंटे और मिनट वाली जब सुई चलेगी तो इन दोनों के बीच में हमेशा साढ़े पाँच डिग्री का अंतराल बरकरार रहेगा। तो चलेंगे अगले प्रश्न पे। सबसे पहला प्रश्न देखो क्या कहा गया है। सबसे पहला प्रश्न है कि पाँच बजकर बीस मिनट पर कितने अंश का कोण निर्मित होगा? क्या पाँच बजकर बीस मिनट पर? तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे, जो पहला ये घंटे वाला लिखा होगा इसको हम मिनट में कन्वर्ट करेंगे। तो मिनट में कन्वर्ट करने के लिए पाँच को जो यहाँ पे लिखा है इसको हम किससे, पाँच से मल्टीप्लाई कर देते हैं। कितना आ गया? तो आपका आंसर आएगा पच्चीस। कितना आया? पच्चीस। अब यहाँ देखोगे ये भी मिनट में हो गया और ये भी मिनट हो गया, यानी मल्टीप्लाई करने के बाद में जब मिनट में कन्वर्ट हो गया तो इस वाले संख्या को इसमें से माइनस कर देंगे, यानी दोनों मिनट के होंगे तो पच्चीस में से बीस जाएगा, कितना बचेगा? तो आप कहोगे पाँच। जो आएगा उसको हम छः से गुणा कर देंगे, ये छः से प्रत्येक बार गुणा करना है, तीस हो गया। अब हम जो हमको आंसर प्राप्त हुआ इसमें हम मिनट का आधा जोड़ देते हैं। क्या करेंगे? मिनट का आधा जोड़ेंगे। तो यहाँ पर बीस है, बीस का आधा कितना हो जाएगा? दस, और दस इसमें जब हम ऐड करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा? चालीस डिग्री। कितना आ जाएगा? चालीस डिग्री, जो कि ऑप्शन बी में दे रखा है, जो कि ऑप्शन बी में दे रखा होगा। क्या करना होगा, जो आपको ये पाँच दे रखा है इसको मिनट में बदलाएंगे, आपको पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस और बीस का अंतर ले लेंगे कितना आ जाएगा? पच्चीस और बीस का अंतर लोगे तो कितना आ जाएगा? पाँच आएगा। पाँच को हम छः से जब गुणा कर देंगे तो छः से जब मल्टीप्लाई करोगे तो तीस आ जाएगा, और तीस में हम मिनट का आधा ऐड कर देते हैं, दस ऐड करोगे कितना हो जाएगा? चालीस हो जाएगा। क्लियर है? कितना हो जाएगा? तो यह चालीस हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न देख लो। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि दो बजकर चार मिनट, कितना समय है? दो बजकर चार मिनट में पर कितने अंश का कोण बनेगा? सेम वही हमको करना है। दो को इसको पाँच से गुणा कर लोगे कितना हो जाएगा? तो आप कहोगे दस हो जाएगा। कितना होगा? दस होगा। पाँच से गुणा करोगे कितना हो जाएगा? इस वाले को पाँच से गुणा कर लेंगे, दस हो गया। अब इन दोनों का अंतर ले लेंगे, दस और चार का अंतर लेंगे तो कितना आ जाएगा? छः। छः को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं? छः से करेंगे, कितना आ जाएगा? छत्तीस आता है। और इसमें मिनट का आधा हम जोड़ देते हैं, मिनट है चार, इसका आधा हो जाएगा दो, तो छत्तीस और दो अड़तीस, यानी हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। दो बजकर चार मिनट पर अड़तीस अंश का कोण निर्मित होगा। कितना? अड़तीस अंश का कोण हमारा निर्मित होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखो क्या कहा गया है। अगला प्रश्न कह रहा है कि चार बजकर चालीस मिनट पे, कितना? चार बजकर चालीस मिनट, समय कितना है? चार बज के चालीस मिनट पे कितने अंश का कोण बनेगा? तो चार है, इसको हम पाँच से कर लें, पाँच से करोगे तो पाँच चक्कू बीस आ जाएगा। कितना आएगा? पाँच चक्कू बीस। अब इन दोनों का अंतर लोगे तो कितना हो जाएगा? इन दोनों का जब अंतर निकालोगे तो वो भी बीस ही आएगा, लेकिन आप चीज़ ध्यान रखना माइनस का आएगा बीस। काहे का आएगा? अभी तक जो हम कर रहे थे वो प्लस का आ रहा था। अभी तक जो हम अंतर कर रहे थे हमेशा ये जो संख्या आती है मल्टीप्लाई करने से, इसमें से आप मिनट को घटाओगे, ये जो आया मिनट बन के इसमें से इसको घटाओगे, तो अभी तक जो घटा रहे थे वो आंसर आपका प्लस में आ रहा था। अब यहाँ बीस में से चालीस घटाएंगे तो घट के आएगा बीस, लेकिन काहे का आएगा? माइनस का। ये जो माइनस क्या डिनोट करता है आगे हम बताएंगे, ये माइनस का क्या काम। अब यहाँ पर बीस आ गया, इसको हम पुनः वही छः से गुणा कर लेते हैं, कितना होगा? छः दूनी बारह, एक सौ बीस हो गया। कितना हो गया? एक सौ बीस। अब मिनट का आधा जो हम यहाँ जोड़ रहे थे, यहाँ पर मिनट का आधा हम क्या करेंगे? माइनस घटाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारा जो आया था मल्टीप्लिकेशन वो माइनस में आया था, तो मिनट का आधा हम जोड़ने के बजाय क्या कर देंगे? घटा देंगे। तो यहाँ पर कितना है? चालीस से चालीस का आधा बीस हो जाएगा। बीस इसमें से माइनस करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? हंड्रेड डिग्री आ जाएगा, जो कि ऑप्शन डी में दे रखा होगा। किस ऑप्शन में दे रखा है? हंड्रेड डी में दे रखा है। क्या किए? इसको हम पाँच से गुणा किए, कितना हो गया? पाँच चौको बीस। इन दोनों में माइनस कर लिए, बीस में से चालीस किया, कितना बचेगा? माइनस का बीस बचेगा। माइनस हमको ये दिना डिनोट करता है कि मिनट का आधा जोड़ना है कि घटाना है, तो माइनस क्या करता है? आधा घटाना है। तो यहाँ पर कितना हो गया? बीस। बीस को हम छः से गुणा कर देंगे तो छः दूनी बारह, एक सौ बाईस, एक सौ बीस हो जाएगा। एक सौ बीस में हम मिनट का आधा यानी चालीस का आधा का बीस घटा देंगे तो आंसर हमारा कितना आ जाएगा? हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर है? चलो आगे चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। आगे देखोगे अगला प्रश्न क्या कहा है कि दस बजकर पचास मिनट पर कितने अंश का कोण बनेगा। समय क्या दे रखा है मेरे दोस्त? दस बजकर पचास मिनट। पुनः आपको वही करना है, दस दे रखा है, पाँच से गुणा करो कितना हो जाएगा? तो आप कहोगे दस पच्चीस पचास हो जाएगा।
दोनों का अंतर ले लेंगे, पचास में से पचास को घटाएंगे कितना मिलेगा, जीरो। अब आप कहो कि इससे हम गुणा करें, आप तो कन्फ्यूजन होगे क्योंकि हमको भैया जीरो मिल गया, कोई दिक्कत नहीं है। जब आपको जीरो मिला तो पचास में से जब पचास घटाते हैं, यहाँ पर जब घटाओगे और इसका घटान जब आंसर आपका आएगा जीरो आ जाए तो कुछ नहीं करना है, आपका आंसर मिनट का आधा कर देना है, यानी पचास का आधा कितना हो जाएगा, पच्चीस। ऑप्शन बी के साथ आप आगे बढ़ जाएंगे। क्या करेंगे, जब आपका अंतर जीरो आ जाए, क्या जब आपका अंतर जीरो आ जाए तो आपको आंसर मिनट का आधा कर देना है, मिनट का आधा ही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, मिनट का आधा आंसर हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न जो है टाइप चेंज हुआ है, अगला टाइप है, क्या कहा गया है, पाँच एवं छः बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब आपस में मिलेंगी। तो यहाँ पर जो समय दे रखा है पाँच और छः, इसमें से हम पहला वाला जो समय दे रखा होता है इसी को उठाते हैं, छः वाला हमें समय नहीं उठाना है, पाँच वाले को उठाएंगे। प्रत्येक बार वही जो हम बताए थे, पाँच लिखा है, इसको हम किससे गुणा कर लें, पच्चीस, पाँच से गुणा कर लो, तो पाँच से गुणा करोगे पाँच को तो हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस हुआ। एक बार पुनः हम पच्चीस को लिख करके और ग्यारह से भाग कर देंगे, यानी जो गुणनफल आएगा उसको प्लस करके पच्चीस आया, प्लस फिर से एक बार लिखेंगे वही गुणनफल और ग्यारह से भाग कर देंगे। तो जब इसको ग्यारह से भाग करोगे तो कितना मिलेगा, ग्यारह दूना बाईस, दो मिलेगा, ऊपर कितना बचेगा तीन, यानी इसको हम लिख सकते हैं दो सही तीन बटे ग्यारह। पच्चीस बटे ग्यारह को हम लिख सकते हैं दो सही तीन बटे ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस और तीन पच्चीस, यानी पच्चीस बटे ग्यारह, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। और ये वाला जो हमारा पच्चीस था तो ये वाला दो और ये वाला पच्चीस, इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सत्ताईस, यानी अब आप लिख सकते हो सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। क्या लिखोगे, सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह, क्योंकि ये वाला दो और ये वाला पच्चीस पूर्णांक संख्या थी, तो पच्चीस और दो जोड़ोगे सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। और मैंने समय क्या लिया था, पाँच लिया था, तो आपका समय क्या आ जाएगा, पाँच बजकर सत्ताईस, पाँच बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। किस ऑप्शन में मिलेगा, किस ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन में हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, बी ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। आगे देखो क्या कहा गया है। अगला प्रश्न है कि तीन एवं चार बजे के तीन एवं चार बजे के बीच कब साठ डिग्री का कोण बनेगा। क्या पूछा गया है, साठ डिग्री। यहाँ पर कितना भी दे रखे, पचास डिग्री, साठ डिग्री, पैंतीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, कितना भी दिया हो उसको आपको क्या मिनट में कन्वर्ट कर लेना है। मैंने बताया था कि एक मिनट में कितने होंगे, तो आपको होंगे छः, तो इसको हम छः से भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दस मिनट। कितना आ जाएगा, दस मिनट आपका आंसर आ जाएगा। अब देखो जो मिनट में आया है सेम हमको क्या करना है, इस तीन को पाँच से गुणा कर लेंगे, किससे, पाँच से गुणा करेंगे तो पंद्रह मिलेगा। अब एक बार हमको इसमें प्लस करना है, एक बार दस को प्लस करके लगाना है, एक बार इसको माइनस करके लगाना है, दोनों बार लगाएंगे जब इस कंडीशन में होगा। तो हम एक बार प्लस करेंगे, इसमें दस प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब पच्चीस इसके पहले वाला भी लगा चुके थे, पच्चीस देखो जब हमारा पच्चीस आया था, ये वाला हम सवाल कर चुके थे, कितना आया था पच्चीस, तो पच्चीस आया, यहाँ भी पच्चीस आया, सेम सवाल हो गया, पच्चीस सही पच्चीस बटे ग्यारह, वही से आपका आंसर आ जाएगा कितना, सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह वही आएगा। तो यहाँ पर पाँच था तो यहाँ पर तीन है, तो यहाँ पर हम तीन लगा देंगे, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा इससे, तीन सही तीन बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह, यही आएगा, यही आएगा, क्योंकि इससे पहले मैंने ये देखो पच्चीस वाला निकाल चुके हैं, पच्चीस आया था, यहाँ भी पच्चीस आ गया, तो एक तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, तीन सही तीन बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह, कोई ऑप्शन में है आपको, तो यहाँ पर मिल गया, आपको ये नहीं लगाना है, अभी भी इस ऑप्शन को पिक नहीं करना है। क्यों? क्योंकि अभी आप एक दूसरा ऑप्शन भी देखेंगे, यहाँ देखो ये आपका आंसर आ गया। अभी आपको ये आंसर नहीं लगाना, अभी क्यों? क्योंकि ये पहला ऑप्शन है, अभी इसको हमें नहीं लगाना। क्यों नहीं लगाना है? क्यों? क्योंकि अभी हम दूसरा एक बार प्लस करते हैं, एक बार माइनस करके देखेंगे। अब माइनस करोगे, यहाँ पर पंद्रह लिखा है, माइनस कर देंगे दस, कितना आ जाएगा पाँच। अब पाँच वाले को देखोगे क्या करना होगा, पाँच एक बार लिखिए, फिर पाँच सौ ग्यारह कर लिए, ये अभी ग्यारह से तो डिवाइड नहीं होगा, तो इसको क्या लिख सकते हो, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह, और ये किसके साथ में आ जाएगा, तीन। तो एक समय आपका आएगा तीन बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह, दूसरा आएगा तीन बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह, दोनों आपके आंसर होंगे। तो इसमें से देखो कौन सा मिल रहा है, दोनों मिल रहे हैं तो आप दोनों लगाओगे। पाँच सही पाँच बटे पंद्रह है, जबकि ग्यारह आएगा तो ये बी ऑप्शन नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ए ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, ए ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला और सातवां प्रश्न है, घंटे वाली सुई, क्या कहा गया है, घंटे वाली सुई द्वारा दस मिनट में, यानी दस मिनट जब वो चलेगी तो कितने अंश का कोण निर्मित करेगी, यानी घंटे वाली सुई जो होगी उसके दस मिनट चलने पर। तो आपको पता है कि घंटे वाली जो सुई होती है, घंटे वाली सुई जब वो एक मिनट चलती है तो एक मिनट में आधा डिग्री का कोण निर्मित करती है। अब यहाँ पर चलना कितना है, दस मिनट, तो हम इसको दस से गुणा कर देंगे, तो यहाँ देखो कि दो तो पंचे, तो आपका कितना आ जाएगा, वह पाँच डिग्री का कोण निर्मित करेगी, यानी सी ऑप्शन हमारा एकदम क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, सी ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का सेशन, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।